हलो दोस्तों मैं सर्दिकमार्शिना हमने पिछली क्लासेज में नंबर सिश्टम के बारे में जाना था आईए उसी को आगे और बढ़ाते हैं आज हम लोग परिमेशंख्या के बारे में जानेगे परिमेशंख्या जिसे रेशनल नंबर भी कहते हैं परिमेरी संख्या जिसे हम इंग्लिस में अंग्रेजी में रेशनल लंबर भी कहते हैं परिमेरी संख्या से हमारा साथ परे उस संख्या से हैं जिसे हम P by Q में लिख सकें जैसे कि 4 बटे 3, 3 बटा 5, 8 बटा 9 इत्यादिर यहां पर P अंस है और Q हर दूसरा आता है वैसी संख्या जिसका हम वर्गमूल निकाल सकें यहां पर देखिए 64 का वर्गमूल जो है आठ होगा और 144 का वर्गमूल 12 होगा और 400 का वर्गमूल 20 होगा जब हम अस्वायर में इस्वायर रूट पराएंगे तो बताएंगे कि आसानी से कैसे हम वर्गमूल निकाल सकते हैं कैसे हम अस्वायर रूट निकाल सकते हैं कैसे हम वर्ग कर सकते हैं यानिके स्पार कर सकते हैं किसी भी संख्या का एक तीसरा बिंदुश में है कि वैसी संख्या वैसी संख्या जिसके दसमलब के बाद एक ही अंक रिपीट हो एक ही अंक रिपीट हो यहाँ पर आप देखिए परिमेश संख्या उस संख्या को कहते हैं यानिके रेशनल नंबर उस नंबर को कहते हैं जिसे हम P by Q में लिख सके हैं जिसका हम जिस संख्या का वर्ग मूल निकाल सके या तो फिर उस किसी संख्या के दसमलब में दसमलब के बाद एक ही अंक यहां पर एक-एक रिपीट होता जा रहा है यहां पर आप देख सकते हैं दसमलुपन के, बारीमेशूं के बारे में जानते हैं और परिमेश संख्या, वैसी संख्या, जिसे हम P by Q में नहीं लिख सकें, वैसी संख्या, जिसका कि हम वर्गमूल नो निकाल सकें, एवं वैसी संख्या, जिसके दसमलव के बाद एक ही अंक नहीं रिपीट होता हो, यहाँ पर आप देखिए, P by Q में जिस संख्या को हम नहीं लिख सकते हैं, या तो फिर जिसका हम पर मूल नहीं निकाल सकते हैं, या तो फिर उस संख्या के दसमलव के बाद एक ही अंक रिपीट नहीं होता हो, वैसी संख्या को हम ओपरिमेश संख्या कहते हैं, आप देखते हैं हम लोग, ओ भाजी संख्या, ओ भाजी संख्या, ओ भाजी संख्या से हमारा ताजपर है, ओ भाजी संख्या मतलब की प्राइम नंबर, ओ भाजी संख्या मतलब की प्राइम नंबर, यानि वैसी संख्या, वैसी संख्या, जिसका केवल और केवल दो खुनन खड़ हो, जैसे कि हम संख्या यहां पर लेते हैं, उसके बाद से हम मालूम करेंगे, कि ओ भाजी संख्या क नो दस वाई सी संख्यां जिसका केवल दो गुनन खंड हो 2 गुनन खंड तो आ ये हम दो देखते हैं किसका 2 गुनन खंड है 1 का केवल 1 गुनन खंड है 2 का 1 गुना रो 3 का 1 गुना天 4 का 1 गुना चार 5 का 1 गुना पांच 6 का चार का यहां पर जो है एक गुना, दो गुना, दो है पांच का एक गुना, पांच है छा का एक गुना, छा है छा का एक गुना, दो गुना, तीन है साथ का एक गुना, साथ है आठ का एक गुना, दो गुना, दो गुना, दो है नौ का एक गुना, तीन गुना, तीन एवन दस का एक गुना, दो गुना, पांच तो अभाई की संख्या का ये सर्थ है कि वो संख्या, वैसी संख्या या तो वो केवल एक से विभगत हो, केवल एक के द्वारा विभाजित किया जाता हो या स्वैंग से भी भाजित किया जाता हो यानि केवल और केवल दो गुनन खंड हो वैसी सारी की सारी संख्या है और भाजी संख्या यानि कि प्राइम नंबर कहलाती है तो आईए हम देखते हैं यहाँ पर केवल दो और दो गुनन खंड यानि कि एक और स्वेंग से विभाजित हूँ, तो वह इसी संख्याएं कितनी है? पहला संख्या दो हो गया, उसके बाद तीन है, उसके बाद पांच है, उसके साथ है एक से दस तक में तीन आईसी संख्याएं हैं जिसका केवल एक और दो यानि की स्वाइन केवल एक और स्वाइन गुरनखंड है तो इस परकार हम पाते हैं कि अभाज्टी संख्याँ सबसे पहला अभाज्टी संख्याँ दो है दूसरा अभाज्टी संख्याँ तीन है तीसरा अभाज्टी संख्याँ पांच है चौथा अभाज संख्या 7 है, पांचिवा अभाज संख्या 11 है, छठा अभाज संख्या 13 है एवन अनंत तक की वैसी संख्याएं जो एक से तथा स्वय मुझे से विभाजित हो वे सारी की सारी संख्याएं अभाजी संख्याएं हैं यहाँ एक खास्यत्ता को देखने को मिलेगा कि दो एक ऐसा अभाजी संख्या है जो की समसंख्या है केवल दो एक ऐसा अभाजी संख्या है जो की समसंख्या है एवं पूरी के पूरी अभाजी संख्या में कहीं पर आपको सम संख्या नहीं मिलेगा और भाजी संख्या के बाद हम लोग भाजी संख्या देखेंगे भाजी संख्या वैसी संख्या को हम कहेंगे जिसका दो से अधिक गुनन खंड हो तो, उस संख्या, जो संख्या का दो से अधिक उननुख़ोसे संख्या को हम भाजी संख्या कहेंगे आईए हम एक से दफ्ट तक का नंबर लेते हैं और देखते हैं इसके कौन कौन सी संख्या है हमारे पास भाजी संख्या है और पहला भाजी संख्या क्या है एक का केवल एक गुनन खंड स्वयं है दो का एक और दो यानि एक और स्वयं इसका गुनन खंड है यानि कि ये और भाजी संख्या का कोरम पूरा करता है उसी परकार तीन का भी एक एवं स्वयं तीन ही गुनन खंड है इसलिए या भी जो और भाजी संख्या का कर्मेंट कंडिशन है उसको ये फॉलो करता है चार एक गुना दो गुना दो देखिए हमें है अपना पहला भाजी संख्या मिल गया है यानि कि पहला हमारा भाजी संख्या पहला भाजी संख्या एक चार है क्योंकि इसका गुनान खंड एक गुना दो गुना दो यानि कि दो से अधिक गुनान खंड है अब यहाँ पर 5 को देखते हैं तो 1 गुना 5 यानि एक और स्वाइंग 6 को देखेंगे तो 1 गुना 2 गुना 3 7 को देखते हैं तो इसका गुननखंट 1 एवं स्वाइंग है जो की अभाज जी संख्या के term and condition को फॉलो करता है 8 यानि कि एक गुना 2 गुना 2 गुना 2 यानि कि इसका 2 से अधिक गुननखंड है 2 से अधिक गुननखंड है यानि कि यह भी हमारा भाज जी संख्या के term and condition को फॉलो करता है ये देखिए 9 एक गुना 3 गुना 3 ये भी हमारा भाज जी संख्या के नियमों को मानता है अब 10 एक गुना 2 गुना 5 तो हमें यहां से भाज जी संख्या पता चल गया कि हमारा सबसे पहला भाज जी संख्या 4 है सबसे पहला भाज जी संख्या 4 यानि भाज जी संख्या 4 से प्रारम होता है दूसरा भाज जी संख्या 6 है तीसरा भाज संख्या 8 है चौथा भाज संख्या 9 है पाच्वा भाज संख्या 10 है उसके बाद अनंत तक की वैसी सारी संख्याएं जिसका की दो से अधिक गुनन खंड हो वे सारी संख्याएं भाजी संख्या कहलाती है भाजी संख्या के बाद हम जानेंगे कि अस्थानिये मान इन जातिये मान किसे कहते हैं अस्थानिये मान एक संख्या हम लेते हैं अभी इस संख्या में अस्थानिये मान हमको देखना है तो आठ का अस्थानिये मान इकाई का है साथ का अस्थानिये मान दहाई का है छा का अस्थानिये मान सैकडा का है पांच का स्थानिय मान हजार का है एक का स्थानिय मान दस हजार का है नौ का स्थानिय मान लाख का है एवं आठ का स्थानिय मान दस लाख का है इसी परकार बाई और जितने भी अंक जुटती जाएंगी वे सारी अंक अपना अपना अस्थानिय मान पर दर्शित करता जाएगा जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर अगर हम छे जोड़ दें बाई और छे लगा दें तो इसका अस्थानिय मान करोड़ का हो जाएगा उसके बाद फिर अगर हम इधर बाई और एक अंक जोड़ दें तो इसका अस्थानिय मान 10 करोड़ का होगा अतल यहाँ पर आप सबों को यह जानने को मिलेगा मिल रहा है कि दाहिनी और से जो पर्थम अंक है वो इकाई अंक होता है उसके बाद जो हम बाई और एक-एक करके स्थान जाते जाते हैं वो अपना-पना स्थानी एमान बताता जाता है जैसे कि यहाँ पर आठ जो है प्रथम संग अंक दाई और से प्रथम अंक इकाई का है, दूसरा अंक दहाई का है, तीसरा अंक सैकडा का है, चौथा अंक हजार का है, पांचमा अंक दस हजार का है, छाठा अंक लाख का है, सातमा अंक दस लाख का है, आठमा अंक कोड का है, नौमा आंक दस क्रोड़ों का है, जातिये मान, जातिये मान, एक संख्या हम लेते हैं, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, तो यहां पर हमको जातिये मान, जब हम देखेंगे, तो हम पाएंगे कि अस्थान कोई सा भी हो, जो अंक है, वही उसका जातिये मान है, जैसे कि यहां पर एक का जातिये मान, एक है, दो का जातिये मान, दो है, उसी परकार, जितनी भी, जितने भी अंक इधर हैं, जितने भी अंक इसमे हैं, सबों का जातिये मान, वो अंक खुद ही हैं, जैसे कि यहाँ पर 3 का जातिये मान 3 है, 4 का जातिये मान 4, 5 का जातिये मान 5, 6 का जातिये मान 6, 7 का जातिये मान 7, 8 का जातिये मान 8, 9 का जातिये मान 9 होगा इसमें कन्फ्यूज नहीं होना है अस्थानिय मान और जातिय मान को लेकर बचे अक्सर कन्फ्यूज हो जाते हैं कि अस्थानिय मान क्या होगा किसी संख्या का जातिय मान क्या होगा जातिय मान जातिय मतलब उसका नाम नहीं परतरसित करता है उसका केटेगरी प्रदरसित का तो वो है क्या वो है क्या अस्थान उसका अस्थान नहीं देखना है जिसे हम अस्थानिय मान मतलब अस्थान कोई कलक्टर है को उसके अंदर का कलर्क है को उसके अंदर का चपरासी है को उसके अंदर का अर्दली है तो यह जो है अस्थानिय मा वो क्या है वो एक आदमी है तो वो एक आदमी होगा वो एक जानवर है वो एक जानवर होगा वो एक पक्छी है तो वो एक पक्छी होगा चाहे हम उसको किसी परकार सी धर-धर करके लिख दें उसको रख दें लिए उसका जाती एमान वही होगा सभी मित्रों का हमारे साथ इतने समय तक बने रहने के लिए धन्यवाद आप सभी मित्रों को एक संदेश देना चाहूंगा कि अगर एक्जाम्स में आपको सफलता नहीं प्राप्त होती है क्योंकि अगर हम आकलन करें तो एक्जाम्स में सीटें जो होते हैं वो 500 सीटों का एक्जाम होता है कि वहाँ पर 500 ही बच्चों का सेलेक्शन होगा तो उस पर फॉर्म जो है 5 लाख गिरता है 5 लाख बच्चों में से कम से कम 50,000 बच्चे तयारी करने वाले होते हैं तो किन ही उन ही 50,500,000 में से 500 बच्चों का ही सेलेक्शन होना है अता अपने आपको कमजोड ना समझें आप ऐसा समझें कि उस एक्जाम में हमें जो कोश्चन पूछा गया है उस कोश्चन को हमसे अच्छा कोई और सोल्व कर गया कोई और हमसे एक अंक दो अंक ज़ादा लाया और उसने सफलता प्राप्त कर लिया ये ना समझे कि आप कमजोड हैं और हतो साहित नहीं होना है जिन्दिगी से कभी डर के नहीं भागना है लड़ना है सभी मित्रों को आगरा है कि आप हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें